जूलन गोस्वामी अपने अंतिम कैप में से एक में भी सटीक व्यक्ती थे, लेकिन इंग्लेंड के निम्न मध्यम वर्ग ने रविवार को यहाँ पहले महिला वंडे में घरेलू टीम को साथ विकेट पर 226 पर ले जाने के लिए एक बहादूर लड़ाई लड़ी. 49 वर्षिय अदिगगज गोस्वामी मित्वयई थे, उन्होंने 10 ओवरों में 42 पॉइंट गेंडों के साथ सिर्फ 20 रन दिये. उसने एक भी सीमा या छक्का नहीं लगाया और अनुभवी टैमी ब्यूमोट साथ से छुटकारा पाने के लिए एक बढ़िया ओफकिक भी खीची. एक चिपचिपे कोस पर जहां गेंध हमेशा रैकेट पर नहीं उतरती थी. भारत की कप्तान हर्मन प्रीत कौर ने कोट चुनने में सही काम किया. सेयर मेगना सिंग 8 ओवर में 1 बटा 42 ने शौर गेम से साथी फ्लाइहाफ एममा लैम बारा को हिट करने के बाद, गोस्वामी और स्पिनर दीपती शर्मा 10 ओवर में 2 बटा 33 और राजेश्वरी गायकवार्ट 10 ओवर में 1 बटा 42 दोड़े. ओवर्ट ने लगातार रन के प्रवाह का गला घोर दिया. हालाकि स्नेह राणा 6 ओवर में 1 बटा 45 और पूजा वस्ट्रिकर 2 ओवर में 0 बटा 20 के साथ साथ मेगना ने कुछ अंग गिराए क्योंकि घरेलू टीम 220 से अधिक पर समाप्त हुई. दानी व्याट पचास गेंदो में 43, एलिस डेविटसन रिचर्ड्स 61 गेंदो से 50 कदम और सोफी एकलेस्टोन 31 इंगलेंड के लिए उलेखनीय योगदान करता थे. यहाँ तक चाली डीम ने भी लक्षे को मजबूत करने के लिए अंथ में 21 गेंदो में से 24 नहीं अच्छा प्रदर्शन किया. घर्मन प्रीत इंगलेंड की 7, 8 और 9 नंबर की इंगलेंड की नंबर 7, 8 और 9 से थोड़ी निराश होंगी, जबकि 34 में इंगलेंड को 128-6 से मैट पर रखने के बावजूद या अंथ तक महत्वपूर्ण साबित हो सकता है. जहां गायकवार और दीपती ने अपनी गेंदों की गती में बदलाव किया, वही राणा उस गती से गेंदबाजी करने के दोशी थे जिससे उन्हें स्को करना आसान हो गया.